नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. राजयोग के साथ ही पैदा होते हैं ये 8 नाम वाले लोग, तकदीर के सिकंदर, यानी इनका जन्म ही होता है राज भोगने के लिए, संसार के सुखों को भोगने के लिए। जब आप जन्म लेते हैं उसी वक्त आपकी किस्मत लिख दी जाती है और उसी अनुसार हमारी बुद्धि भी हो जाती है। जैसा हमें आगे करना है काम, शुरुआत से ही कहते हैं ना, पालने में ही दिखने लगते हैं पूत के पाँव, तो बिल्कुल उसी तरह आपके जो लक्षण है वो शुरुआत से ही दिखते हैं कि आपको अमीर बनना है, आपको संसार पे राज करने के लिए ही आपने जन्म लिया है। और आपकी राशि, आपका नाम ये तय करता है कि आप लाइफ में क्या कीजिएगा। जब तक आप जीवित रहते हैं तब तक आपका नाम आपके साथ रहता है, आपकी नाम ही आपका पहचान होता है और इसी आधार पे आप सभी जो भी कार्य करते हैं वो संपूर्ण रूप से पूर्ण होता है और आपके जीवन में आपको आगे बढ़ने के लिए आपका नाम भी बहुत हद तक प्रेरित करता है। आपका नाम आपकी पहचान होने के साथ साथ आपके कर्म को भी, आपके भाग्य को भी प्रबल करता है। और आप जब जन्म लेते हैं उस समय ही आपके लिए नाम सोच लिया जाता है और वो नाम का प्रभाव आपके जीवन पर्यंत बना रहता है आपके ऊपर। तो इन नामों के पीछे राजयोग का भाव छिपा होता है और ये राजयोग आपको जीवन में बहुत ही तरक्की कराता है, आपको ऊंचा उठाता है, आपको संसार के सुखों का भोग कराता है। आपने देखा होगा बड़े-बड़े लोगों का नाम भी कुछ ऐसा होता है कि जैसे, इसलिए हम कहते हैं जब भी आप अपना नाम रखें कुछ इसका अर्थ निकले, अर्थ का अनर्थ वाला नाम ना रखें, साथ ही कुछ बड़ा नाम रखें जो दुनिया पे राज करने के लिए एक अलग सा मिसाल हो। ये नहीं कि छोटा मोटा कोई नाम रख लिए, नहीं, कुछ अलग, कुछ हटकर अपना नाम रखें। और ये राजयोग वाला नाम तो ज़रूर रखें, क्योंकि ये राजयोग नाम के बनिस्पत भी आपको मिलता है। आपने राजा महाराजाओं के नाम रखे तो आप बहुत तरक्की करेंगे। लोग कहते हैं बड़ा नाम है, बड़े लोग हैं। बड़ा नाम बड़े लोग क्या होता है? बस यही होता है राजयोग। बड़ा नाम बड़े लोग मतलब राजयोग। तो दोस्तों, हम आपका ज़्यादा समय नहीं लेते हुए आपको बतलाएंगे आप लकी वो कौन से नाम वाले हैं जिनके लिए ये राजयोग खास है, बहुत मायने रखता है। और आप 8 लकी नाम वाले ऐसे हैं जिनका राजयोग जन्म के साथ ही आप किस्मत की लकीरों में लिखा कराते हैं उस ऊपर वाले से। तो पहली और लकी वो नाम है ए। ए नाम वालों, आपका परचम तो हर जगह सबसे आगे ही रहता है, आपका झंडा हर जगह सबसे एक नंबर पे बुलंद रहता है। ए नाम वालों, आप बहुत ही लकी होते हैं, आप जो भी करते हैं एक नंबर होता है। सूर्य का प्रभाव लिए हुए ये अंक होता है और सूर्य जितना ही राजा है आप, सूर्य जितना ही आप चमकने वाले हैं और सितारे भी बुलंद। दूसरा है डी, आप बहुत लकी होते हैं। डी का मतलब ही होता है 4 नंबर। 4 नंबर का अर्थ होता है हर समय चारों दिशाओं में आपका ही डंका बजेगा और आप सबसे लकी रहने वाले, बहुत भाग्यशाली। आपके लिए जीवन में हर एक चीज़ को प्राप्त करना बहुत आसान होता है, बस लगे रहिए। तीसरी लकी है नाम एम। अगर आपका भी नाम एम से शुरू होता है तो इसका मतलब यही हुआ कि आपको जीवन में हर चीज़ बहुत ही आसानी से प्राप्त होगा और होगा ही होगा, चाहे आपको 10 साल में हो, 20 साल में हो, 21 साल में हो, 40 साल में हो, लेकिन प्राप्त होना है। एस नाम वालों आपका कहना ही क्या है, आप तो संसार के सुखों को भोग करने के लिए ही पैदा होते हैं, क्योंकि एस नाम वाले खास होते हैं और ये इनको पैसे की कमी कभी नहीं होती, चाहे जैस जिस भी स्थिति में रहेंगे इनके पास पैसे रहेंगे ही, जितने भी इनको चाहिए होगा, और उसी में दूसरों के भी हेल्प करते हैं। भी नाम वाले, भी नाम वाले आप सबसे अलग हैं, सबसे हटकर हैं और सबसे ज़्यादा भाग्यशाली हैं, क्योंकि आपका डंका हर क्षेत्र में बजता है और आपके पास पैसा तो रहता ही रहता है। नहीं है अगर आप कहेंगे नहीं है, हम कहेंगे हाँ, बस कुछ ही समय में आने वाला है। अब है आर नाम। आर नाम वालों, आपका तो बुढ़ापा सुख में बीतता ही बीतता है, साथ ही आप आपका बचपन जैसा भी हो, पर आप जब जवान रहते हैं, यंग एज के होते हैं, इस समय आपके पास आप बहुत सारे ऑप्शन होते हैं पैसे कमाने के, राजयोग का भोग करने का। एन नाम वाले आप भले ही थोड़े से मुंहफट होते हैं, पर पैसा भर भर के रहता है। हालांकि आपको जीवन में हर चीज़ देरी से मिलती है, लेकिन मिलता ज़रूर है और आपको किसी चीज़ की ज़्यादा चाहत नहीं होती है, लेकिन फिर भी आपके पास हर एक चीज़ होती है, आपको कमी किसी चीज़ की नहीं होती। पी नाम वाले आपके लिए तो भगवान ने जैसे राजयोग आपके नाम के साथ जोड़ के रखा है, आपका राजयोग तो भोग आप करेंगे ही करेंगे, क्योंकि अभी करें या फिर चालीस साल बयालीस साल होने के बाद आपको होगा, सब कुछ मिलेगा आपको जो भी जीवन में आपको चाहिए होगा, बस कुछ ही पलों की दूरी पे होता है। आप समय का, मौके का फ़ायदा ज़रूर उठाइए। तो दोस्तों ये थे आठ लकी नाम वाले जो जन्म के साथ ही राजयोग के साथ ही जन्म लेते हैं। धन्यवाद दोस्तों, हम फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ। लाइक कर सब्सक्राइब जरूर कीजिए।